नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhyatimes. मऊगंज जिले के देवतालाब विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत पथरिया ग्राम में 2 रुपए प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदने की शुरुआत हुई है, जिसके प्लांट स्थापना कार्यक्रम में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष एवं वर्तमान देवतालाब विधायक गिरीश गौतम पहुंचे। वहीं उन्होंने कहा कि इस मुहिम से क्षेत्र के किसानों को आवारा मवेशी पशुओं से निजात मिलेगी एवं किसानों को आय भी होगी। विदित हो कि मऊगंज कलेक्टर अजय श्रीवास्तव की अभिनव पहल की वजह से मऊगंज क्षेत्र के किसानों को आवारा मवेशी पशुओं से निजात मिलेगी। जहां एक ओर यह आवारा मवेशी पशु किसानों की खेती को बर्बाद करते थे, वहीं अब किसान इन पशुओं को घर में बांधकर अपनी आय को बढ़ाएंगे। कार्यक्रम में संबोधन के दौरान मऊगंज कलेक्टर अजय श्रीवास्तव ने कहा है कि पशु किसानों के लिए एटीएम कार्ड साबित होंगे, क्योंकि जिन पशुओं को किसान अभी तक घर में बांधकर नहीं रखते थे, वह अब पशुओं को घर में बांधकर रखेंगे और 2 रुपए प्रति किलो गोबर बेचकर अपनी आमदनी को बढ़ाएंगे। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष एवं वर्तमान विधायक देवतालाब गिरीश गौतम ने अपने संबोधन के दौरान कहा कि यह गोबर प्लांट काफी सराहनीय है एवं इससे किसानों की आय भी बढ़ेगी तथा किसानों के फसल की रखवाली भी होगी।
एक नवाचार की शुरुआत की है।
जी जी।
इस नवाचार की शुरुआत के लिए आपको कहाँ से प्रेरणा मिली, कैसे आपके मन में यह विचार आया?
क्या है कि जैसे कि हम लोग किसान से ही जुड़े हुए हैं पूरा, और किसान ही हैं, जमीन से जुड़े हुए लोग हैं हम लोग। क्या हम लोग जब रोडों पे निकलते हैं या गांव में इधर उधर जाते हैं, घूमते हैं, देखते हैं, तो सबसे ज़्यादा किसान ही रोता है।
इधर देख,
कुछ भी हो तो भी किसान रोता है। रोड पे जाइए तो एक्सीडेंट हो रहे हैं, जानवर मर रहे हैं, खास तौर पे क्यों? तो उसके लिए क्या है कि अपने दिमाग में ये पहले से ही था और हमने काम किया भी इस मैटर में, काफ़ी मैंने काम किया है। तो हमने सोचा क्यों ना यहाँ पे अपने मऊगंज में mp में प्लांट लगाया जाए, शुरुआत छोटी सी की जाए। अब इस प्लांट से क्या है कि अपन मान के चलिए कि किसानों से गोबर भी खरीदेंगे पहला, तो किसानों को दो पैसा ही मिलेगा। तो 2 रुपये किलो जी, 2 रुपये किलो ऐसे खरीदेंगे जैसे कि 2 रुपये किलो का तो मैं उन्हें पैसे दूंगा, बाकी हमारी खुद की गाड़ी जाएगी, मतलब मऊगंज जिले से 30 किलोमीटर तक, अदरवाइज तो महंगा पड़ जाएगा, 30 किलोमीटर 35 किलोमीटर तक हमारी गाड़ी जाएगी, हमारी लेबर जाएगी, या फिर कोई भेजना चाहे तो उसको हम लेबर चार्ज देंगे और अपना भाड़ा भी उचित जो भाड़ा लगता हो।
कितने रुपए किलो आप गोबर खरीदेंगे, कैसे खरीदेंगे? ठीक है। कितने रुपए किलो लेबर चार्ज?
2 रुपये किलो हम गोबर की खरीदी देंगे। लेबर चार्ज क्या रहता है वो तो उसके ऊपर है ना भाई, कितना मटेरियल उसने लोड किया उसके ऊपर रहेगा।
गोबर लाने के बाद अब उसको किस रूप में यूटिलाइज करेंगे?
उसमें गोबर लाने के बाद हम उसमें जैसे बॉईल करके कोयला मिक्स करेंगे, करके कोयला मिक्स करेंगे तो उसकी हम लकड़ी बनाएंगे जो 2.5 फीट की होगी, वो भी ज़रूरत के हिसाब से कोयला मिक्स करेंगे जैसा हमको ऑर्डर होगा, जिसमें 25% भी कर सकते हैं, 20% भी कर सकते हैं। तो उसकी हम गुल्ले भी लड्डू टाइप बनाएंगे जो कि सेब टाइप का रहता है, जो सेब हम खाते हैं उस टाइप का रहता है, तो उस जैसा बनाएंगे तो उसमें धुआं नहीं निकलेगा। जो गुल्ले बनाए उसमें धुआं नहीं निकलेगा, तो धुआं नहीं निकलेगा, उसे रेस्टोरेंट वाले भी यूज करेंगे, अपने घर में भी अपन जला सकते हैं।
हम
लाइट से तो सस्ता ही पड़ेगा ना जी।
ये परियोजनाएं आपकी कहाँ कहाँ चल रही हैं?
जी हमारे यूपी में 2-3 जगह हमारी चालू में है, प्रेजेंट चालू है और चल रही है हमारी।
यहाँ के प्रशासन और जनप्रतिनिधियों के लिए कुछ बोलना चाहेंगे?
यहाँ के प्रशासन ने खास तौर पे मान के चलिए कि माननीय हमारे डीएम साहब जी ने, कलेक्टर साहब ने, मऊगंज ने बहुत बड़ा सपोर्ट किया है और उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद, और हमेशा सपोर्ट करते रहें, हम आगे बढ़ते रहेंगे।
कोई किसान भाई अगर इस परियोजना को चालू करना चाहें,
दूसरा क्या है कि हमारे माननीय जी विधायक देवतालाब माननीय जी का बहुत बड़ा, गौतम जी का सहयोग रहा है इसमें, और उनका बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे, हमेशा सहयोग मिलता रहे।
किसानों के लिए कोई संदेश?
अगर कोई
किसानों के लिए यही संदेश है, मान के चलिए कि गोबर अपना जो उल्टा सीधा फेंकते हो आप मत फेंकिए, इसको इकट्ठा करके रखिए। भाई हम तो 50 किलो भी होगा, 20 किलो भी खरीदेंगे ना, और तत्काल पैसा लें हमसे, और बाकी की जो गोबर से ढील देती है तो ढीलने की बजाय उनको खिलाएं पिलाएं। जब आवश्यकता लगेगी तो उसमें और कुछ सुधार करेंगे। किसानों के अधिकार में, हक में जो अच्छा हो सकेगा वो हम और कोशिश करेंगे।
आपका परिचय?
रवि सिंह हमारा नाम है, वैसे राजीव सिंह नोनाटा हमारा नाम है, रवि सिंह कहते हैं।
कहाँ से है ये परियोजना है सर, क्या इसके लाभ हैं?
देखिए, ये बहुत ही अनूठा नवाचार है। इसके जो रवि जी हैं, रवि नोनहटा जी, ये लगभग 1-1.5 महीने पहले मेरे पास आए थे। उन्होंने अपना आइडिया बताया था कि हम गोबर खरीदना चाहते हैं और उस गोबर को खरीद के उसमें कोयले की चूरी वगैरह मिला करके और उससे वो लकड़ी के गुट्टे बनाएंगे। और मैंने कहा आप लकड़ी भी बनाओ जो शमशान घाट में जलाने के काम भी आ सके। तो इससे दो फायदे होंगे। आज उन्होंने अपने प्लान का उद्घाटन यहाँ पर किया है और पूरी मदद प्रशासन ने भी की है, इनको प्रमोट भी किया है। और ये 2 रुपये किलो में गोबर खरीदेंगे, इनकी गाड़ी जाएगी और वहाँ से ख़रीद के लाएगी, या किसान इनके प्लांट में आकर के भी अपना गोबर बेच सकता है। और इनका कोई ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है कि गोबर छान के या उसको अलग करके, जैसा गीला गोबर है वैसा ही ला करके, बस उसमें मिट्टी कंकड़ पत्थर आदि ना हो, वो गोबर ये जो व्यक्ति यहाँ ला करके बेचेगा उसको ये आने जाने का मतलब 2 रुपये किलो से मूल्य भी देंगे और आने जाने का जो ट्रांसपोर्ट है वो भी अलग से देंगे। और यदि उसको अपने घर से या अपनी गौशाला से बेचना है तो इनकी गाड़ी जाएगी और वहाँ पर तौल करके गोबर खरीदेगी और तुरंत पैसा उनके खाते में डाल दिया जाएगा।
सर, इस योजना से सामाजिक और आर्थिक जो है किस प्रकार की जो है तो सहायता मिल पाएगी लोगों को?
तो इससे ये बहुत ऐतिहासिक मुझे लगता है कि परियोजना होने वाली है, क्योंकि यह क्षेत्र पूरा ऐरा प्रथा के कारण आवारा पशुओं की समस्या से ग्रस्त है। तो इससे पहला तो सबसे बड़ा लाभ यह है कि आर्थिक लाभ है कि लोगों का गोबर बिक रहा है। हमने आज तक कभी सुना नहीं कि गोबर बिकता है और इस तरह से खरीदा जाता है। दूसरा यह है कि जब ये गोबर बिकेगा तो हर व्यक्ति अपने पशु को अपने घर में रखने के लिए प्रोत्साहित होगा कि उसको आप बाहर मत छोड़ो, क्योंकि एक ATM की तरह काम करेगा। प्रतिदिन हर पशु 10 किलो लगभग एवरेज गोबर देता है। यदि किसी गौशाला के पास में 100 पशु हैं तो 1000 किलो गोबर हो गया उसका, और 2 रुपये किलो यदि खरीदा जाएगा तो 2000 रुपये प्रतिदिन हो गए और एक महीने के 60,000 रुपये हो गए। बहुत बड़ी रकम है और ये टैक्स फ्री है। तो ये बहुत बड़ा एक मतलब मैं कहूँगा क्रांतिकारी कदम है, जिससे न केवल आवारा पशुओं की समस्या से निजात मिलेगी बल्कि लोगों को आमदनी भी बढ़ेगी, रोजगार भी नया मिलेगा और जो पर्यावरण प्रदूषण की बात है उसमें भी मदद मिलेगी, क्योंकि शमशान घाट में जो लकड़ी वगैरह जलाई जाती है वो निश्चित रूप से उसमें जंगल कटते हैं, लकड़ी की डिमांड बढ़ती है, तो उसका रिप्लेसमेंट उपलब्ध होगा।
सर, इस नवाचार के प्रति क्या किसानों से भी कोई अपील करेंगे, किसानों को जागरूक करने के या संदेश देने के लिए?
देखिए, अधिक से अधिक मैं तो पहले भी हमने एक मुहिम चलाई थी, सड़क से गौ माता को घर ले आना है, और ये पूरी तरह से सामाजिक मुहिम थी और स्वैच्छिक थी। तो मेरा सभी से आग्रह यह है कि जो रवि जी ने हमको बताया है कि जो भी गोबर उपलब्ध कराएं उसकी गुणवत्ता अच्छी हो। गुणवत्ता से मतलब यह है कि उसमें कंकड़ पत्थर ना हो, है ना, कोई इस तरह की अलग बाहरी चीज़ें ना मिली हो। तो जितना शुद्ध गोबर आप देंगे उतना इनके लिए भी अच्छा रहेगा और ये परियोजना की सफलता के लिए भी आवश्यक है।
धन परियोजना के नवाचार की शुरुआत हुई है, क्या कहेंगे सर?
एक तो ये दूसरे दो चीज़ों का निदान होने की संभावना, एक तो जो हमारे सड़क पर मवेशी एक्सीडेंट में दुर्घटना में मरते हैं या किसानों की फसल को चर करके नुकसान पहुंचाते हैं, तो यदि हम ये 2 रुपये में गोबर खरीद रहे हैं तो लोग बांधने की प्रवृत्ति को एक बल मिलेगा और शायद वो बांध सकेंगे। हमारी अपील भी है कि लोग बांधें उसको, और यदि वो बांध लेते हैं तो 2 रुपये उनको मिलेगा, तो एक थोड़ा सा सहारा मिलेगा, आर्थिक तौर पर एक मजबूती प्राप्त होगी। मुझे ऐसा लगता है कि इसकी सफलता हमारे किसानों की एक समस्या का निदान होगा, मुझे ऐसा लगता है।
क्या ये माना जाए कि पूरे mp में देवतालाब विधानसभा से इसकी शुरुआत हो रही है?
अभी शुरुआत मैंने की, हाँ शुरुआत की है।
जी
अब ये शुरुआत यदि सफलता की तरफ हम बढ़े तो पूरा प्रदेश इसको अडॉप्ट करेगा।
ठीक।